किसान भाइयों नमस्कार, Malwa farm में आपका स्वागत है। जी वीडियो हम बना रहे हैं Mannat Dairy Farm में Haryana में। आज इनके पास कुछ गायें सेल के लिए अवेलेबल है। ये सभी गायें हम आपको चलाकर दिखाएंगे, क्या गाय का रेट मांग रहे हैं, कितने दूध की गाय है, उसके बारे में आज का वीडियो रहेगा। ये गायें अगर आपने खरीदनी है तो स्क्रीन पे इनका नंबर आ रहा है, इनको कॉल करके ऑनलाइन या ऑफलाइन गायें खरीद सकते हो। रेट के बारे में, दूध के बारे में हम आपको बता देंगे। सबसे पहले जो फार्म के मालिक दोनों भाई हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। हाँ जी नमस्कार जी, कितनी गायें सेल के लिए अवेलेबल आज?
नमस्कार जी। गाय है सर दस बारह गाय है।
एवरेज रेट जी
एवरेज रेट सर बस पचास पचपन।
और Milking average?
Milking average sir पंद्रह लीटर से लेके बीस बाईस पच्चीस लीटर तक है।
नया किसान कोई आपके पास आ रहा है उम्मीद लेकर कि Mannat Farm पे जाएंगे, सस्ती गायें लेकर आएंगे, अच्छे दूध वाली, उनको यकीन क्या दिलवाओगे कि पैसे का हेरा फेरा नहीं होगी, धोखा नहीं होएगा?
जी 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 बिल्कुल।
क्या यकीन दिलवाओगे अपनी तरफ से?
यकीन तो सबसे बड़ा यकीन है सर फार्म का।
क्योंकि वीडियो बनानी आसान है, आप वीडियो में बोल देते हो, मैं बनाकर यूट्यूब पे डाल देता हूँ।
जी बिल्कुल।
एक होता है कि यकीन लगे कि ये जेन्युइन वीडियो है।
जी बिल्कुल। सबसे बड़ी बात है जी, जैसे कि आप सभी किसान भाई देखते हैं, आप भी देखते हो कि हमारी वीडियो यहाँ पे आती है, ठीक है। सबसे बड़ी विश्वास की बात ये है। दूसरी बात ऐसी है सर कि जब भी कोई भी कस्टमर चलता है, घर से चलता है, हमारे से बात करके चलता है, ठीक है, हम उसको फुल यकीन दिलवाते हैं पहले कि आपको साथ कोई भी धोखाधड़ी नहीं होगी, ठीक है। हम बाकायदा उनको ये बोलते हैं कि आप एक बार आओ, ठीक है। मैं नहीं कहता, मैं काफ़ी वीडियो में हर बार यही बात बोलता हूँ कि आप एक बार आओ, आके हमारा काम देखो, आदमी देखो, ठीक है। आदमी देखकर फिर उसका व्यवहार देखो कैसा है, उसका घर का सिस्टम देखो, सारी चीज़ नोट करो। यदि आपको अच्छा लगता है ना, फिर ही आप हमारे से माल लो, अदरवाइज ऐसी कोई बात नहीं है सर कि उनसे कोई ज़बरदस्ती की जाती है कि आप हमारे पास आ गए, हमारे फार्म पे आ गए तो आप इधर से माल लेके ही जाओ, ऐसी कोई बात नहीं है। आजकल जैसे सर कि आपको पता है कि कंपटीशन का काम है सर, ठीक है, हर जगह वीडियो बन रही है, हर मतलब कि आप 10-10, 15-15 किलोमीटर के एरिए में जाएंगे ना, मेरे से 10-15 किलोमीटर के एरिए में जाएंगे आपको dairy farm मिल जाएगा, ठीक है। ऐसी कोई बात नहीं होती, ठीक है। आप आओगे, देखोगे, परखोगे, फिर आपको ऑटोमेटिकली विश्वास बन जाता है सर।
तो तरसेम भाई इस गाय का बैकग्राउंड बता दो, कौन से ब्यांत की गाय है?
ये सर फर्स्ट लोकेशन में है सर अभी।
गाभन है जी,
हाँ जी, प्रेग्नेंट है, इसके अभी पंद्रह दिन बाकी है सर।
दांतों में
दांतों में सर चार दांत है ये अभी।
कितना दूध निकालेगी जी
दूसरा ट्वेंटी फाइव लीटर दे देगी सर आराम से।
और अ, क्या रेट मांग रहे हो?
रेट इसका सर लेने देने वाला दो कम साठ की, अठावन हज़ार रुपये, फिफ्टी जी फिफ्टी एट की, ठीक है।
अट्ठावन हज़ार में।
क्वालिटी वगैरह सर आप देखो।
फैट इसकी कितनी आ जाएगी?
हाँ जी, फैट इसकी सर ज़्यादा नहीं बोलूँगा, चार जीरो तक आएगी सर ऐसे।
फैट इसकी कितनी आ जाएगी? और अगर कोई Rajasthan का किसान गर्मी के सीजन में खरीद रहा है तो वहाँ पे बढ़िया दूध निकाल देगी।
हाँ, दूध बढ़िया निकालेगी सर, क्योंकि
गर्मी में अगर कोई बाहर बांध रहा है आपको पता है Punjab में या Haryana में तो बड़े फार्म होते हैं, शेड बने होते हैं, अंदर बांध देते हैं।
जी जी।
Rajasthan में तो गाय बाहर रहती है, वहाँ पे सेट हो जाएगी।
जी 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 बिल्कुल। हाँ सेट हो जाएगी। देखो सर, यदि ऐसे बोलूँ कि हम सारा दिन इसको धूप में खड़ाएंगे तो वो तो बात नहीं बनती सर, ठीक है।
जी।
ऐसे हो जाता है कि जैसे शाम को चार बजे निकाल दिया बाहर और सुबह दस बजे तक बाहर रह सकती है, दोपहर में दो तीन घंटे तो उसको छाँव की ज़रूरत हर किसी को होती है सर, ठीक है। क्वालिटी वगैरह सर आप देख सकते हो गाय की कैसी है, अडर क्वालिटी देखोगे सर अभी नीचे से खुलेगी सर, ठीक है। अभी लूज पड़ा है इसका अडर क्वालिटी वगैरह आपके सामने, मिल्क वेन, आंचल का साइज सर, ठीक है, बिल्कुल आप देख सकते हो, बिल्कुल ठंडी शांत स्वभाव की सर। अभी काफ़ी कच्ची है ये देखोगे सर, अभी काफ़ी कच्ची है और शांत स्वभाव की बिल्कुल, ठीक है। अभी काफ़ी लूज पड़ा है इसका अडर, ठीक है। ट्वेंटी फाइव लीटर तो इसके आराम से दे देना है, ठीक है। और अभी आपको भी पता है कि हमारा ज़्यादातर क्रॉस ब्रीड का काम है, चाहे HF हो सर हमारे एरिए में, ठीक है, HF भी हमारे ऐसी पड़ती है कि वो गर्मी कम मानती है, ठीक है। अब आगे जाके जैसे क्रॉस ब्रीड का ज़्यादा चलेगा, गर्मी का मौसम आ रहा है आगे, ठीक है, टेम्परेचर हमारे इधर का बताऊं तो आपको फोर्टी सेवन तक चला जाता है, ठीक है। और अदर में कई बार बात होती है हमारी कि जो हमारे से पूछते हैं कि यार इधर आके सेट होगी या नहीं होगी, तो हम ऐसे बोलते हैं कि आपके टेम्परेचर बताओ कितना है, ठीक है, और हम बोलते हैं कि हमारे बता, हम बोलते हैं कि इतना टेम्परेचर हमारे है, ठीक है। आज मेरे से सुबह बात हुई, उन्होंने बताया कि हमारे इधर ज़्यादातर थर्टी सेवन के आसपास टेम्परेचर चला जाता है, लास्ट फोर्टी बोला, तो हमने उनको बताया कि भाई यार ऐसी कोई बात नहीं है, हमारे फोर्टी फाइव, फोर्टी सेवन तक इधर टेम्परेचर चला जाता है, आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और दूसरी बात,
जे गाय का बैकग्राउंड बता दो जी, कौन से ब्यांत की गाय है, दांतों में जी,
ये सर अभी फर्स्ट लोकेशन में है अभी सर, दांतों में सर दो दांत अभी
और जे भी क्या बना है, कितने दिन ले जाएगी?
जी सर प्रेग्नेंट है, दिन अभी सर ले जाएगी, हफ्ते के आसपास चलिए, आठ दिन ले जाएगी अभी।
और दूध कितना निकालेगी जी?
दूसरा ट्वेंटी लीटर देगी जी।
बीस लीटर।
जी बिल्कुल, थोड़ा सा ये फिफ्टी में देनी है सर, बिल्कुल बिल्कुल अच्छे दाम है सर आज हमारे, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा सीजन भी ऑफ की तरफ आया थोड़ा सा, क्योंकि गर्मी है अभी, मौसम भी आप देख रहे, देख रहे हो कि किसान सभी अ, अभी जैसे कि गेहूं की कटाई आ गई, सरसों की कटाई आ गई, ऐसे थोड़ा सा बिजी हुआ है, थोड़ा सा काम।
कितने रेट पे सेल करोगे? पचास हजार में। ज्यादातर किसान अभी किस एरिए के आ रहे हैं आपके पास?
अभी तो सर जैसे लगा लो एमपी के हो गए सर, एमपी का कस्टमर है, और जैसे लगा लो Rajasthan हो गया, या हमारा लोकल Haryana का सर, ठीक है। दूर का कस्टमर भी अभी नहीं चला, अभी एक महीने के बाद दूर का कस्टमर निकलेगा, क्योंकि अभी थोड़ा सा कटाई का काम चल रहा है, सरसों की कटाई भी चल रही है और गेहूं की भी कटाई चल रही है, ठीक है। कटाई के बाद एक महीने बाद दोबारा से काम, अ, खुल जाएगा। और अभी हमारे पास जैसे सभी गाय देख रहे हो सर आप, सभी मिनिमम रेट की बताई गई है, कोई हाईएस्ट रेट नहीं है, और अच्छी क्वालिटी, अच्छी दूध देने वाली क्वालिटी होगी, ठीक है।
उधर भैंसे भी सेल के लिए अवेलेबल खड़ी है परली साइड।
हाँ जी, आठ दस भैंसे आपको भी पता ही है सर, आठ दस भैंसे हमारे पास है, रहती है हर टाइम ही। और एक बात सबसे बड़ी बात है सर कि हम कोई भी जानवर ला लो हमारे पास प्रेग्नेंट होता है, क्योंकि जनी हुई गाय सर हमारे, हम घर पे ही बेचते हैं और बेचते भी लोकल किसान को है सर, क्योंकि सबसे बड़ी बात होती है कि दूर तक तो हर एक आदमी अपना कॉन्टैक्ट रखता है वीडियो के जरिए, ठीक है। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि आप देखोगे कि जो आप हमारा जैसे हमारा व्यवहार लगा लो, हमारे व्यवहार का पता आपको आस पड़ोस से ही चलेगा सर, ठीक है। कोई भी आदमी लगा लो, उसके आस पड़ोस वाले बता देंगे आपको कि कैसा व्यवहार है आदमी का।
तो जे गाय का बैकग्राउंड बता दो, कौन से ब्यांत की गाय है जे?
ये सर फर्स्ट में है, दांतों में सर ये दो दांत है।
दांतों में और कितना दूध निकालेगी जी?
दूसरा ये दे देगी सत्रह अठारह लीटर दूध देगी, ज़्यादा नहीं बोलूँगा।
और रेट
रेट इसका सर फोर्टी है।
चालीस हजार।
जी बिल्कुल, ठीक है। और क्वालिटी वगैरह देखो सर, अभी ये गाड़ी से उतरी थी तब इसको थोड़ी सी चोट लग गई, इसलिए थोड़ा सा लंगड़ा के चल रही है।
आपने कहा कि सभी गायें आपके पास गाभन होती है, अगर किसी किसान की डिमांड हो कि दूध निकाल कर गाय खरीदनी है, चाहे 20 लीटर वाली है चाहे 17 लीटर वाली, तो जिन गाय की डिलीवरी हो रखी है, कुछ अंदर गाय बैठी है उधर,
जी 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 बिल्कुल। हाँ परली साइड देखोगे सर उनकी डिलीवरी हुई हुई है।
तो उनका दूध निकाल कर दे दोगे
हाँ बिल्कुल सर, दूध निकाल के देंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि दूध निकाल कर हम देती दूध निकाल कर, क्योंकि जो लोकल किसान है ना सर, वो तीन टाइम चार टाइम Milking करके लेता है।
बाहर के किसान को?
बाहर के किसान को भी देंगे, जैसे जैसे आते हैं, जैसे अभी हमारे पास तीन चार गाय अभी जनी हुई खड़ी है, ठीक है, डिलीवरी हुई हुई है, अभी हमारे पास कोई कस्टमर आता है तो हम उसको Milking करवा के देंगे सर।
जे गाय का क्या बैकग्राउंड है जी?
ये सर सेकंड में जनेगी अभी,
और दांतों में
दांतों में सर छः दांत अभी
कितने दिन ले जाएगी अभी?
ले जाएगी सर, छः से सात दिन ले जाएगी आराम से।
और दूध कितना निकाल देगी?
दूसरा ये मैं आपको ऐसी बोल दूँ, अडर के हिसाब से बोल दूँ कि ये बीस बाईस लीटर निकालेगी, पर हम सोलह सत्रह लीटर दूध देंगे इसका।
और रेट
रेट इसका सर फोर्टी फाइव है।
पैंतालीस हजार।
जी बिल्कुल। और क्वालिटी वगैरह देखो सर, आप गाय की हाइट देखो, बॉडी वेट देखो सर, ठीक है, और अडर की क्वालिटी देखो सर, ठीक है, सारी चीज़ आपके सामने है सर, ठीक है। क्वालिटी वगैरह ठंडी मतलब शांत स्वभाव की है, ठीक है। आपका जो आगे माना आगे आने वाला मौसम है सर, ठीक है, ऐसी गाय चलेगी। और क्वालिटी वाइज आपके सामने सर, आंचल वगैरह देख लो, गाय की अडर क्वालिटी देखो सर, सारी चीज़ें नोट करो। और गर्मी का मौसम आ रहा है, जैसे कश्मीर के ग्राहक भी अभी थोड़ा ज़्यादा आने लगे, तो कश्मीर वाले भाइयों को मैं ये भी बताना चाहूँगा कि आगे जैसे जो लोन उधर हो रहे हैं ना सर, जो उनकी सब्सिडी वगैरह मिल रही है, तो मैं बताना चाहूँगा कि 18 अप्रैल तक उनकी सब्सिडी की डेट है, जो उससे पहले पहले मान लेते हैं वो उनसे मतलब कि अठारह लोन वाले ग्राहक वो 18 तारीख से पहले पहले मान ले लें, ठीक है। और एक बात और है सर, सभी किसान भाइयों को मैं बताना चाहूँगा कि आप किसी भी धोखाधड़ी में मत आइए। जो रजिस्टर्ड dairy farm है ना सर, उनको ही ये लोन अप्रूव होगा। जैसे कोई भी ऐसे लगा लो कि कोई भी ऐसे वीडियो डाल देते हैं और कह देते हैं कि हमारी dairy farm है, पर जीएसटी के बिना आपको उसके लोन पास नहीं होगा सर, ठीक है। यदि आपके पास जीएसटी वगैरह बिल होगी ना, वही चीज़ आपको लोन दिलवाएगी।
और क्वालिटी वगैरह गाय की देखो सर, सभी किसान भाई इन बातों का खास पर ध्यान रखें सर, ठीक है। और हम, मैं कहता हूँ कि आप एक बार आइए हमारे फार्म पे आइए, ठीक है, आके देखिए हमारा सिस्टम देखिए सारा, ठीक है, हमारा काम देखिए आप, ठीक है, आके फिर आप हमारे से माल खरीदो, ठीक है। मैं नहीं कहता कि आप बड़ी बड़ी बातें करूंगा, ऐसी बात नहीं है। आप आओगे, आके देखोगे, काम देखोगे, ठीक है, फिर उसके बाद यकीन बना के हमारे से आ, माल खरीदो सर।
जे गाय का क्या बैकग्राउंड है जी?
ये सर फर्स्ट में है अभी, दांतों में सर चार दांत अभी, दूध सर ज़्यादा नहीं देगी, ये सोलह सत्रह लीटर की है।
दांतों में कितना दूध देगी और रेट?
रेट इसका सर फोर्टी फाइव है सर।
पैंतालीस हजार।
जी बिल्कुल, अभी आठ दस दिन की कच्ची है, थोड़ी सी नीचे बादी है
अगर कोई दस गायें एक साथ एक गाड़ी का लॉट आपसे खरीद रहा है तो जैसे इसका पैंतालीस हजार है तो कम कितने कर दोगे?
जी। कम तो सर कोई एक दो हज़ार का मानदान होता है, हम ज़्यादा बोल दे कि हम चालीस हज़ार की देंगे, ठीक है, आपको भी पता है सर कि पैसा लगा के चीज़ ली।
मतलब हजार से लेकर दो हजार तक एक गाय का रेट कम हो जाएगा। एक गाड़ी खरीदेगा दस पंद्रह हजार का फायदा हो जाएगा।
बिल्कुल सर, बिल्कुल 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 सर, होगा होगा। और जैसे आपको पता ही है कि यार कोई भी चीज़ लेते हैं सर तो पैसा लगा के लेते हैं। जब मैं ऐसे कोई भी वीडियो में ऐसे बोल दूं कि मैं पाँच हज़ार सस्ती दे दूंगा, मैं दस हज़ार सस्ती दे दूंगा, ऐसी कोई बात नहीं होती सर, क्योंकि मैं भी लेके आता हूं तो मैं भी पैसा लगा के ही लेके आता हूं, ठीक है। फ्री कोई नहीं देता, ना ही अपनी कोई जेब से डाल के दे, ठीक है। क्वालिटी वगैरह आप गाय की देखो सर, अडर क्वालिटी देखो, इसके लिए सोलह सत्रह लीटर दूध कोई ज़्यादा नहीं है। आंचल की क्वालिटी देख लो, अडर क्वालिटी देख लो सर, हाइट बॉडी वेट वगैरह सारा चीज़ आपके सामने सर। और थोड़ी सी हैवी क्रॉस बन में इसको हम प्योरिटी वगैरह नहीं कह सकते, ठीक है। एक दो गाय है हमारे पास प्योरिटी वाली, और ज़्यादातर हमारे पास क्रॉस ब्रीड की है, और आठ दस भैंसे आप देख ही रहे हो सर। तो सभी किसान भाइयों ने हमारी वीडियो भी देख ली है और गाय भी देख ली है, ठीक है, अच्छे रेट की है और सस्ते दाम की है, ठीक है। कारण क्या है कि अभी थोड़ा सा सीजन ऑफ की तरफ है। मैं आपको ऐसा बोल दूं कि अभी ज़्यादा तेज़ी है, ज़्यादा ग्राहक है, अभी थोड़ा सा ग्राहक कम हुआ है, क्योंकि आपको भी पता है कि कटाई का टाइम है, सरसों की कटाई हो रही है और गेहूं की भी कटाई हो रही है, ठीक है, इसलिए थोड़ा सा दाम भी कम हुए। जिस किसान भाई ने भी हमारे से गाय खरीदनी है, ठीक है, भैंस खरीदनी है, ऑनलाइन लेनी है चाहे ऑफलाइन लेनी है, ठीक है, तो हमारे ये स्क्रीन पर नंबर आ रहा है सर, ठीक है, आप हमारे से बात भी करते हैं, ठीक है। और मैं कहता हूँ कि आप एक बार Mannat Dairy Farm पे विजिट करें, विजिट करके आप देखें, काम देखें, आदमी देखें, सबसे पहली बात तो, ठीक है। उसके बाद आप कोई भी एनिमल खरीद रहे हैं तो एनिमल बाद में खरीदिए, पहले आप आदमी का व्यवहार और फार्म वगैरह जो भी बात बोलते हैं वीडियो में ही बोलते हैं या फिर रियलिटी में उसके पर लाइफ में भी है, ठीक है, आप देखिए उसके बाद ली, आ, मतलब कि माल खरीदिए, ठीक है। सभी किसान भाइयों का हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।